उज्जैन में एक राजा था, उसका नाम था भर्तिहरी, ये वही हैं जिन्होंने श्रेंगार शटकम लिखा और बाद में वैराग्य शटकम भी लिखा, श्रेंगार शटकम एक कविताओं की रचना है, इसमें सिर्फ काम की लालसा और काम सा हित्य है, वैराग्य शटकम एक प ये राजा शारेरिक सुखों में डूबा हुआ था वो वाकई अपनी मन मर्जी करते हुए जी रहा था एक दिन वो शिकार पर गया और उसने एक हिरन को निशाना बनाया और मार गिराया जब हिरन मर गया तो मादा हिरन जो उसके साथ ही थी वहीं खड़ी रही अपनी जान जो खेमें डाल कर भी वो वहीं खड़ी रही राजा ये देखकर हैरान था भाग कर अपनी जान बचाने के बजाए वो वहीं मरने के लिए तैयार खड़ी थी और तभी इसी बीच राजा के साथ शिकार कर रहे सैनिकों में से एक को सांफ ने डस लिया और वो भी मर गया जब वो मरा उसकी पत्नी आई और जैसे ही उन्होंने सैनिकों आग के हवाली किया तो बड़ी मुश्किल से लोगों ने उस औरत को आग से दूर रखा क्योंकि वो आग में खूद जाना चाहती थी तो राजा ये देखकर राजा हैरान हो गया राजा अपने जीवन में खुद को ही सब कुछ समझता था उसके सुख उसकी पसंद वगरा वगरा जब उसने इस मादा हिरन को देखा और उस और उस औरत को आग में कूदने की कोशिश करते देखा तो वो एक तरह से कन्फ्यूस्ट हो गया तो उसकी एक पत्नी थी जिसका नाम था पेंगला तो वो अपनी पत्नी से बात करते हुए बोला पता है आज मैंने ये दो घटनाएं देखी इन्होंने मेरा मन पूरी तरह से कन्फ्यूस्ट करके रख दिया है तब पिंगला बूली अगर दो दिल मिलकर एक हो गए हूँ तब ऐसा ही होता है ये एक सौभाविक चीज है इसमें आश्चरी की बात नहीं है हैरानी की कोई बात नहीं है अगर दो दिल उनके अनुभाव में वाकई मिलकर एक हो गए है उसने अबड़ सहे जोकर कहां जैसे ये काम बात है तो इसने राजा को और भी हैरानी में डाल दिया कि उसकी पत्मी भी है कह रही है उसके पास पांच सो श्ट्रियां थी उसे ये बात समझ में नहीं आई तो अगली बार जब वो शिकार पर गया वो इसको आजमाना चाहता था उसने क्या कि उसने अपने कपड़ों पर जानवरों का खून सान कर उन्हें महल में भीज़वा दिया और पिंगला को ये बताया गया कि राजा मर गए उन्हें एक बाग ने मार डाला तो जब पिंगला को ये खून से सने कपड़े मिले उसने कपड़े नीचे रखे कपड़ों को नमन किया और फिर उन कपड़ों पर लेट गई और उसने वहीं अपनी अंतिम सांस ले और मर गई जब उसे इस बात का पता चला तो वो इतना जाधा परेशान हो गया कि वो बस ऐसे ही उसे परखना चाह रहा था और उसने सच में अपनी जान दे दी और तब उसने अपना राज्य छोड़ दिया और एक रिशी बन गए और तब उन्होंने वेराग्य शटकम की रचना की ये कविताओं वाली संदर रचना है यही इस्त्रि प्रकृति का सौभाव है कि नतीजा महत्वपूर नहीं होता बलकि उस पल में भावना का आवेश और प्रेम किसी भी नतीजे से जादा महत्वपूर होता है किसी काम का नतीजा क्या होगा ये हिसाब लगाना पुरुष प्रकृति का सौभाव है पुरुष प्रकृति हमेशा नतीजे के बारे में सोचती रहती है स्त्री प्रकृति नतीजे के बारे में नहीं सोचती बलकि सोचती है कि अभी क्या माएने रखता है आप क्या सोचते हैं या दूसरा क्या सोचता है ये स्त्री प्रकृति का सुभाव नहीं है वो क्या सोचती है यही स्त्री प्रकृति का सुभाव है क्या उसे विचारों से दिशान ही देनी चाहिए हाँ देनी चाहिए अगर बात जीवन के भौतिक या बाहरी पहलूं की हो तब पर जब बात जीवन की हो अगर आप में इस्तरी प्रकृति नहीं है तो आप जीवन का अनंद नहीं ले सकेंगे इस्तरी प्रकृति का सौभाव है कि उसमें खुद के परे जानी की एक शमता है जो अपने से परे जा सकता है सिर्फ वही अध्यात्मिक प्रकृति के लायक है वो जो अपने आपको बचाना चाहता है वो अध्यात्मिक प्रकृति के लायक नहीं है शामभवी एक ऐसी चीज है जो आप में स्त्री प्रकृति को प्रज्वलित कर सकती है क्योंकि अपने आपको अलग नहीं हो सकता ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप करते हैं ये एक ऐसी चीज है जिसे आप होने देते हैं शांभवी का सबसे खुबसूरत पहलू यही है आप वाकई ये कर नहीं सकते सिर्फ तब जब आप इसे होने देंगे ये एक बाण की तरह आएगी अगर आप इसे सही से टेक्निकली करना चाहेंगे तो कुछ नहीं होगा क्योंकि प्राक्टिस अपने आप में कुछ नहीं करती जब आप इसे होने देते हैं तब आपका सबसे भीतरी हिज्जा जो कि इस रिष्टी का आधार है वो पूरी तरह प्रकट हो जाता है। तो साथ में आपको मिलेगा 11% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट। तो अभी आप वीडियो के कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाएं। और इस ओफर का पूरा लाब उठाएं। for more information visit myjnanalaya.in leave a sattvic life